हेलो गाइस तो कैसे आप लोग? Welcome back to another game play video. तो जैसा कि आप लोग जानते होंगे, पिछले कई वीडियो से मैं कुछ अपने चैनल पे नया नया लाने का ट्राई कर रहा हूँ। सो इसी को ध्यान में रखते हुए गाइज़ मैंने सोचा क्यों ना एक नया सीरीज़ स्टार्ट की जाए। सो मैं इस Survival सीरीज़ को स्टार्ट करने वाला हूँ, जिसका नाम है ark survival. बेसिकली इस game का कॉन्सेप्ट ये है गाइज़ कि आपको एक ओपन वर्ल्ड मैप में छोड़ दिया जाता है, ओपन वर्ल्ड एरिया में, और वहाँ आपको कई तरह के जीव जंतु देखने को मिलते हैं। तो सो आपको उनसे बचना होता है, उनको टेम करना होता है, और उनसे बचने के लिए आपको अपना बेस बनाना पड़ता है गाइस, शेल्टर। सो इसमें बहुत सारे एक्सप्लोरेशन भी है गाइस, तो इसमें एक्सप्लोर भी कर सकते हो, और ये Survival है तो इसमें और भी मज़ा आने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस game को। तो हम लोग आ चुके हैं game के अंदर, और हमारा प्लेयर यहाँ पे हो चुका है स्पॉन, जिसका नाम मैंने रखा है गाइस AlankaR GamerZ। आपको आपको चेकआउट करना है तो मैं उसको भी दिखा दूंगा, कमेंट कर दीजिएगा। सो हम लोग आ चुके हैं game के अंदर, और आप लोग देख सकते हो गाइज यहाँ पे एक डायनोज भी है जिसका नाम है लिस्ट्रोसॉर। ये गाइज पैसिव होते हैं, अगर आप इनको हिट करोगे तो ये आप पे अटैक नहीं करेंगे। जैसे कि आप लोग देख सकते हो भागने लगा। और वो छोटे रेप्टाइल से गाइज बच कर रहना, अगर आप न्यू प्लेयर हो तो उनसे बच कर ही रहना, क्योंकि वो हमेशा ग्रुप्स में चलता है और डैमेज बहुत ज़्यादा देते हैं गाइज। तो थोड़ा सा उनसे दूर चल जाते हैं हम लोग। तो जैसा कि दूसरे Survival game में होता है वैसा ही कॉन्सेप्ट इस Survival game में भी है गाइज। सबसे पहले आपको फार्मिंग करनी होती है, तो इसमें सबसे पहले आपको वुड की फार्मिंग करनी होगी। तो सबसे पहले वुड कलेक्ट कर लेते हैं, और इसमें भी पंच मारने पड़ते हैं ट्री पे, उसके बाद ही वुड हमें कलेक्ट होता है। सो इससे हमें गाइस एक भी वुड कलेक्ट नहीं हुआ। दूसरे ट्री पर पंच मार कर ट्राई करते हैं, क्या उससे हमें वुड कलेक्ट होता है। और आपको मैं एक बात बताता हूँ गाइस, अगर आप पंच मारते हो ट्री पे तो आपको भी डैमेज मिलेगी। ये इस game में है गाइस, ऐसे होना तो नहीं चाहिए, लेकिन आपको भी डैमेज मिलेगी। सो हमें यहाँ पे वुड मिल चुका है, तो सारे रिसोर्स आ चुके हैं। तो आपको इस क्राफ्ट करनी पड़ेगी गाइस पिकैक्स। सिंपली आपको बैग ओपन करना है और पिकैक्स पे क्लिक करके क्राफ्ट कर देना है। ये आपका क्राफ्ट हो जाएगा और लेवल अप आ चुका है, तो हम स्टेमिना में लेवल अप कर देते हैं। तो चलिए अभी चलते हैं। अरे यार एक ट्यूटोरियल आ रहा है, सो आपको सिंपली राइट साइड से प्रेस कर कर स्क्रॉल करना पड़ेगा लेफ्ट साइड, तो कुछ ऑप्शन दिख जाएंगे आपको, जो कि वो आपका वेपन का होगा, जो आप बैग में रखते होगे वेपन उसका आता है। सो सिंपल गाइज, अभी हमें थोड़ा सा बेरीज फार्म करना पड़ेगा गाइज। ये स्टार्टिंग में ट्यूटोरियल बताता ही अगर आप न्यू प्लेयर हो तो। स्टार्टिंग के तीन लेवल के बाद आपको खेलने में मज़ा आएगा गाइज। स्टार्टिंग के लेवल अप कर लेना वो काफ़ी ज़रूरी होता है। तो बेरीज फार्म कर लेते थोड़ा सा। कितना कलेक्ट करना पड़ेगा गाइज बेरीज, लगता है मेरे को लगता है कि फिफ्टी कलेक्ट करना ही पड़ेगा। तो हमारा बेरीज भी कलेक्ट हो चुका है और थोड़ा सा खाने के लिए बोल रहा है, सो थोड़ा सा खा लेते हैं गाइज। वैसे भूख तो नहीं लगी है। ओह गाइज प्यास भी लग गई, जबकि हमारा बार फुल है गाइज पानी का।
ओके तो यहाँ पे हो चुका है। और ये है गाइज़ पैरासोर, आप लोग देख सकते हो ये वाइट कलर का काफ़ी अच्छा लग रहा है पैरासोर, लेकिन लेवल फाइव का है। वो भी पैसिव है गाइज़ और ये भी पैसिव है टेरेनोडॉन। बस जब तक कि आप उसका एग नहीं चुरा लेते तभी तक वो पैसिव है, वरना वो आपको मारने में देर नहीं करेगा गाइज़। ओके सो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो सर्किल के अंदर जो पॉइंट है उससे आप इनग्राम को ओपन कर सकते हो, अनलॉक कर सकते हो। ये ब्लूप्रिंट है गाइज़, ये आपको लेवल अप करने के बाद मिलता है। सो हमारा यहाँ पे लेवल अप हो चुका है, तो हम लेवल टू में सबसे पहले कैंप फायर को अनलॉक करते हैं, उसके बाद एक बैग अनलॉक कर लेते हैं गाइज। ये बैग बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाता है गाइज आपके सोलो वर्ल्ड में। तो कैंप फायर को क्राफ्ट कर लेते हैं सबसे पहले, उससे पहले थोड़ा सा लेवल अप कर लेते हैं गाइज, क्योंकि कैंप फायर बनाने के लिए हमें चाहिए स्टोन, और स्टोन को फार्म करने के लिए सबसे बेस्ट इसमें ऑप्शन आता है हैचेट गाइज। हाँ आप डायनो से भी स्टोन फार्म कर सकते हो, लेकिन आप हैचेट से भी फार्म कर सकते हो। तो हैचेट को अनलॉक कर लेते हैं, उसके बाद क्राफ्ट कर लेते हैं गाइज, वो हमारा रिसोर्स है। ओके सो उसको क्राफ्ट कर लेंगे। उसके बाद हमें गाइज इसमें सिर्फ थोड़ा सा वुड और स्टोन चाहिए, तो आप हैचेट को यूज कर कर वुड और स्टोन फार्म कर सकते हो। आप देख सकते हो इससे हमें सिर्फ वुड मिल रहा है गाइज हैचेट से। सो थोड़ा सा इस पर हम स्टोन भी फार्म कर लेते हैं। तो आप लोग देख सकते हो इससे स्टार्टिंग में ही हमें स्टोन मिल चुका है, और आप देख सकते हो तीन चार तीन चार करके स्टोन मिल रहा है। सो हमारे रिसोर्स हो चुका है, क्राफ्ट कर लेते हैं जल्दी से इसको। और ये है गाइज मेटल। सो मेटल आपको फार्म करनी ही पड़ेगी आगे चल के। आप अगर अपने वेपन को अपग्रेड करना चाहते हो तो मेटल की यूज कर सकते हो। और ये है कैंप फायर, तो इसको मैं अभी प्लेस करके आपको दिखला देता हूँ गाइज। इसके अंदर ही आप खाना पका सकते हो। सो इसको क्राफ्ट प्लेस करने के बाद इसमें आपको फ्यूल डालना पड़ता है। तो सबसे पहले गाइस फ्यूल डालते हैं। इसमें आप वुड का यूज कर सकते हो या फिर थैच का यूज कर सकते हो। सो हम दोनों को इसमें डाल देते हैं और यहाँ पे आपको लाइट फायर का ऑप्शन पे क्लिक करके इसको भी जला लेना है। उसके बाद सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, आपको उसमें सिर्फ खाना पकने के लिए डालना होगा गाइस। उससे पहले इसको क्लिक कर देते हैं गाइस, जिसका नाम है डिलोफोसॉर, और ये अग्रेसिव होते हैं गाइस। ये आपको देखते हैं यहाँ पे अटैक कर देंगे, सो इससे बच कर रहना। ये काफ़ी डैमेज देते हैं गाइस, और ये कुछ पास एसिड टाइप का थ्रो करते हैं आपके ऊपर, जिससे कि आप अंधे हो जाते हो और आपकी स्पीड कम हो जाती है। सो फाइनली इसको मैंने क्लिक कर दिया, तो जल्दी से इसका मीट लेते हैं और इस कैंप फायर में डाल देंगे गाइस। ओके डन। सो हमारे यहाँ पे गाइस देख रहे देख सकते हो फूड कुक हो रहा है। सो थोड़ा सा गाइस मैं और भी चीज़ें अनलॉक कर लेता हूँ, जैसे कि ये हो गया स्पेयर। ये स्टार्टिंग में गाइस आपको बहुत हेल्प करेगी गाइस एनिमी को किल करने में। ओके सो गाइस इसके लिए हमें चाहिए थोड़ा सा वुड, तो वुड को भी फार्म कर लेते हैं गाइस।
शायद से इतना वुड में हो जाना चाहिए। सो जल्दी से इसको क्राफ्ट कर लेते हैं स्पेयर को, और तब तक के लिए तू जा बाहर, तेरा काम नहीं है अभी। सो ये बन कर रेडी हो चुका है, तो इसका नमूना भी मैं आपको दिखा देता हूँ। सो अभी इसे देखने गाइस कितना का डैमेज पड़ेगा, तो आप लोग देख सकते हो गाइस काफ़ी ज़्यादा डैमेज पड़ रहा है इसको। और ये बहुत सही चीज़ होगी गाइस आपको स्टार्टिंग में सर्वाइव करने के लिए। तो गाइस वीडियो में यहीं तक। वीडियो कैसी लगी कमेंट कीजिए, और अगर आप चाहते हो कि इस सीरीज़ को मैं जारी रखूं तो कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।